जय शनि देव मित्रों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे धनु लगन के जातकों के लिए नवंबर 2023 कैसा रहेगा। इस वीडियो में राहु और केतु के गोचर पर भी चर्चा करेंगे, जिस पर हम पिछले महीने के वीडियो में नहीं कर पाए थे। और इस महीने में मंगल और सूर्य का भी बहुत महत्वपूर्ण गोचर रहेगा, इस पर भी हम विस्तार पूर्वक इस वीडियो में चर्चा करेंगे। सबसे पहले चर्चा करते हैं आपके व्यवसाय और करियर संबंधित इस महीने कैसा रहेगा। वर्तमान समय में सूर्य, बुध और मंगल आपकी कुंडली के लाभ भाव में तुला राशि में हैं। सूर्य जो आपकी कुंडली के नवम भाव के स्वामी हैं, इस समय कुंडली के लाभ भाव में हैं, जिसके कारण ये समय आपके मित्रों के साथ आपके सोशल सर्किल में किसी प्रकार का लाभ आपको दिलवा सकता है। आप अपने मित्रों के साथ किसी प्रकार का कोई बिजनेस प्रारंभ कर सकते हैं अथवा उसमें किसी प्रकार का कोई लाभ मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। इस समय किसी प्रकार का कोई तनाव भी आपके मित्रों के साथ बढ़ सकता है। ये समय आपको शेयर ट्रेडिंग में भी लाभ दिलवाने में सक्षम रहेगा। इस समय किसी प्रकार की यात्रा के योग भी बन सकते हैं। यदि आपकी प्रमोशन को लेकर कोई तनाव बना हुआ था वो दूर होगा। वर्तमान समय में शुक्र और केतु की युति कुंडली के दशम भाव में है, जिसके कारण ये समय आपकी नौकरी को लेकर थोड़ा तनाव बढ़ा सकता है। इस समय आपके कार्यस्थान पर किसी प्रकार का तनाव बढ़ सकता है। किसी प्रकार की बहसबाजी से स्वयं को दूर रखें। अब चर्चा करते हैं राहु और केतु के गोचर की। राहु का गोचर आपकी कुंडली के चौथे भाव में है और केतु का गोचर कुंडली के दशम भाव में है। राहु की दृष्टि कुंडली के चौथे भाव से कुंडली के अष्टम भाव पर, दशम भाव और कुंडली के बारहवें भाव पर होगी। राहु का चौथे भाव में होना ये व्यक्ति को अपने काम काज के प्रति जागरूक बनाता है। कोई भी व्यक्ति अपने करियर को लेकर अधिक महत्व देना प्रारंभ कर सकता है। इस प्रकार का व्यक्ति आगे बढ़ने के लिए अपने माँ बाप को छोड़कर जा सकता है, अर्थात इस प्रकार के व्यक्ति का भाग्य उदय घर से दूर जाकर होने की संभावना बहुत अधिक रहती है। जो जातक प्रॉपर्टी में निवेश करते हैं अथवा किसी प्रकार की प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो थोड़ा सावधान रहे। इस समय आपको किसी प्रकार का धोखा मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। दूसरी और केतु का दशम भाव में होना ये भी आपको आपकी फैमिली से दूर लेकर जा सकता है और ये आपको आपके काम काज में मंत्र ना लगने देना इस प्रकार की संभावना बढ़ा सकता है, जिसके कारण आपका मानसिक तनाव बढ़ सकता है। जो जातक विदेश में नौकरी ढूंढ रहे हैं, इस प्रकार के जातकों को राहु केतु के इस गोचर का अत्यंत लाभ मिल सकता है। विदेश संबंधित कुछ योजनाएं पूर्ण होती दिखाई देंगी। इसका आपके पारिवारिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने आगे के सेक्शन में चर्चा करेंगे। इस माह बृहस्पति अनुकूल स्थिति में पांचवें भाव में मौजूद है।
बृहस्पति धन का सूचक है और बृहस्पति की स्थिति के कारण आप धन की बचत कर पाने में भी सफल होंगे। जो लोग शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट आदि में निवेश करते हैं, उन्हें लाभ मिल सकता है। ग्रहों की अनुकूल स्थिति के कारण इस महीने धन से जुड़े बड़े फैसले लेना ठीक रहेगा और ये फैसले आपको भविष्य के लिए सुरक्षा दे सकते हैं। वहीं शुक्र इस माह नौवें भाव में विराजमान है, जिस कारण आपको बहुत ज्यादा मात्रा में धन लाभ हो सकता है। वर्तमान समय में शनि देव अपनी मूल त्रिकोण राशि में आपकी कुंडली के तीन भाव में वक्री अवस्था में हैं। ये समय आपकी मेहनत बढ़ेगी, परंतु उसके शुभ परिणाम भी आपके आने वाले वर्षों में मिलेंगे। इस समय आपको कुछ नए अवसर आपके करियर में मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। आपकी जिम्मेदारियां इस समय बहुत अधिक बढ़ सकती है। यदि पिछले कुछ समय से आप कुछ नया कार्य करने का प्रयास कर रहे थे और वो आत्मविश्वास नहीं जुटा पा रहे थे उस कार्य को आगे लेकर जाने में, तो ये वो समय रहेगा जब शनि देव आपका साथ देंगे। आपके रुके हुए कार्य पुनः प्रारंभ होंगे। इस समय आप किसी प्रकार का चैरिटी का कार्य अपने घर से शनिवार के दिन अवश्य करें, आपको लाभ मिलेगा। शनि वक्री अवस्था में आपके तीसरे भाव में अनुकूल रूप से स्थित है। ऐसे में आपको नौकरी के सिलसिले से विदेश जाने का मौका मिल सकता है, जो आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। साथ ही आपको वेतन में वृद्धि और अन्य लाभ की प्राप्ति होगी। संभावना है कि इस महीने करियर के संबंध में आपको अधिक यात्राएं करनी पड़ेंगी और सभी यात्राएं आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लेकर आएंगी। आठ नवंबर को बुध का गोचर आपकी कुंडली के बारहवें भाव में होगा, जिसके कारण संचार से जुड़े लोगों को किसी प्रकार का लाभ मिल सकता है। यदि आप इंटरनेट के माध्यम से जुड़कर किसी प्रकार का कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें वृद्धि होने की संभावना बहुत अधिक रहेगी। जो जातक किसी प्रकार का कोई पार्टनरशिप बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें तनाव बढ़ सकता है। इसका आपके स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने स्वास्थ्य संबंधित सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। सोलह नवंबर के बाद का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। इस समय सूर्य और मंगल का गोचर आपकी कुंडली के बारह भाव में होगा, जिसके कारण ये समय विदेश से संबंधित किसी प्रकार के कार्य में आपको सफलता दिलवा सकता है। यदि आपका कोई कार्य विदेश संबंधित रुक गया था तो उसमें सफलता मिलेगी। सूर्य और मंगल का ये गोचर आपके भाग्य संबंधित तनाव भी बढ़ा सकता है, अर्थात किसी प्रकार कोई करियर संबंधित कार्य रुक सकता है या उसमें विलंब भी आ सकता है। यदि आपका प्रमोशन होना है तो उसमें तनाव बढ़ सकता है। दूसरी तरफ यदि आप किसी प्रकार के कंपटीशन में हैं तो उसमें सफलता मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। इसका आपके स्वास्थ्य पर और आपके पारिवारिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इस पर हमें अपने आगे के सेक्शन में चर्चा करेंगे। अब हम चर्चा करते हैं आपके स्वास्थ्य संबंधित इस महीने क्या लेकर आया है। एक से आठ नवंबर तक का समय आपके स्वास्थ्य संबंधित सकारात्मक समय रहेगा, परंतु आठ नवंबर के बाद का समय आपका मानसिक तनाव बढ़ सकता है। आपके मस्तिष्क में अस्थिरता उत्पन्न हो सकती है, जो सूर्य और मंगल के गोचर के कारण सोलह नवंबर के बाद और अधिक बढ़ सकती है। इस समय जो जातक डिप्रेशन से पीड़ित हैं, यदि आपको माइग्रेन जैसी समस्या है तो आपको थोड़ा सावधान रहना होगा। इस समय आपको मेडिटेशन अवश्य करना है और आपको क्या उपाय करने हैं जिससे आपको इस युति के कारण होने वाले नकारात्मक प्रभाव कम हो सके हैं, इस पर हमने अपने उपाय संबंधित सेक्शन में विस्तार पूर्वक कुछ उपाय बताए हैं, आप वो अवश्य करें, आपको लाभ मिलेगा। ग्यारह से तेरह नवंबर और नवंबर के सत्ताईस से उनतीस को आपको पेट से संबंधित कोई रोग अधिक परेशान कर सकता है, थोड़ा संभल कर रहे। अब हम चर्चा करते हैं आपके वित्त संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। गुरु का पंचम भाव में होना ये आपके कमाई के स्रोतों में वृद्धि कर सकता है, जिसके कारण आपके बढ़े हुए खर्चों के कारण मानसिक तनाव कम होगा, परंतु शुक्र की केतु के साथ युति ये आपके मनन में चिंता बढ़ा सकती है। आठ नवंबर के बाद का समय आपके खर्चे बढ़ते दिखाई देंगे, जो महीने के अंत तक अधिक बढ़ सकते हैं, जिसके कारण आपको वित्त प्रबंधन में समस्या आ सकती है। इस महीने में किसी प्रकार कोई ऐसा खर्चा आपका आ सकता है जिसकी कल्पना आपने ना की हो। किसी प्रकार का स्वास्थ्य को लेकर घर में खर्चा बढ़ सकता है। तीन से पाँच नवंबर को किसी प्रकार का धन लाभ होने की संभावना रहेगी। अब हम चर्चा करते हैं आपके प्रेम संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। वर्तमान समय में गुरु आपकी कुंडली के पांच भाव में हैं, जिसके कारण ये आपके प्रेम संबंधों में सुधार करेगा। परंतु मंगल और सूर्य की युति आपकी कुंडली के ग्यारह भाव में होने के कारण सोलह नवंबर तक का समय थोड़ा तनाव भी बढ़ा सकता है। इस समय आपको छोटी छोटी बात को लेकर तनाव बढ़ सकता है। ये समय आपके साथी के साथ किसी बात को लेकर बहस बढ़ा सकता है, जिससे आपके रिश्तों में दरार भी आ सकती है। वर्तमान समय में गुरु आपकी कुंडली के पांच भाव में हैं, जिसके कारण यह आपके प्रेम संबंधों में सुधार करेगा। परंतु मंगल और सूर्य की युति आपकी कुंडली के ग्यारह भाव में होने के कारण सोलह नवंबर तक का समय थोड़ा तनाव भी बढ़ा सकता है।
इस समय आपको छोटी छोटी बात को लेकर तनाव बढ़ सकता है। यह समय आपके साथी के साथ किसी बात को लेकर बहस बढ़ा सकता है, जिससे आपके रिश्तों में दरार भी आ सकती है। गुरु का प्रभाव प्रेम संबंधों पर सकारात्मक होता है और यह समय आपके और आपके साथी के बीच समझदारी और समर्थन का समय है। आपकी कुंडली में गुरु का योग है, जो आपको अपने प्रेमी के साथ नए स्तर पर ले जा सकता है। परंतु मंगल और सूर्य की युति के कारण थोड़ा तनाव भी बना रहेगा। यह सावधानी बरतने का समय है और छोटी बातों पर बिना बातचीत के बिगड़ने की संभावना है। आपको अपने साथी के साथ खुलकर बातचीत करने और समस्याओं को हल करने का प्रयास करना चाहिए। इस समय में धैर्य रखना महत्वपूर्ण है और बिना बातचीत के मुद्दों को बड़ा ना बनाएं। अगर आप सावधानी बरतें तो इस समय को पार करना संभव है और आपके प्रेम संबंधों में मजबूती आ सकती है। जो जातक सिंगल हैं उन्हें नवंबर के चार से सात और नवंबर के 24 से 26 का समय सकारात्मक समय रहेगा। इस समय आपकी मुलाकात किसी ऐसे व्यक्ति से हो सकती है जो आपसे सच्चा प्रेम करेगा और लंबे समय तक आपके साझेदार रहेगा। अब हम चर्चा करते हैं आपके परिवार संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। चौदह नवंबर तक का समय आपके वैवाहिक जीवन में तनाव थोड़ा कम होगा। किसी बात को लेकर मन मुटाव दूर होगा। यदि किसी प्रकार का तनाव बना हुआ था वो दूर होगा, परंतु चौदह नवंबर के बाद का समय आपके वैवाहिक जीवन में तनाव बहुत अधिक बढ़ सकता है। सूर्य मंगल बुध की युति कुंडली के बारह भाव में होने के कारण ये समय आपको छोटी छोटी बात को लेकर उत्तेजित कर सकता है, जिसके कारण रिश्तों में खटास आ सकती है। इस समय आपको थोड़ा संयम रखना होगा। चौदह नवंबर के बाद का समय आपके पिता के साथ अथवा आपके पिता को लेकर भी घर में चिंता बढ़ सकती है। ये चिंता आपके पिता के स्वास्थ्य को लेकर भी बढ़ सकती है। राहु आपकी कुंडली के चौथे भाव में होने के कारण ये आपकी माता के साथ संबंधों में तनाव बढ़ा सकता है। इस समय आपको अपने घर में किसी बात को लेकर चिंता बढ़ सकती है। अब हम चर्चा करते हैं कि किस दिन किस रंग के वस्त्र धारण करने से आपको लाभ हो सकता है और किस दिन किस रंग के वस्त्र आपको नहीं धारण करने चाहिए। इस महीने में आपको लाल और नारंगी रंग के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। इस महीने में आप पीले और गहरे नीले रंग के वस्त्र धारण कर सकते हैं। यदि आप नवंबर के दो से चार और नवंबर के तेईस से पच्चीस को सफ़ेद वस्त्र धारण करते हैं तो आपके मनन में शांति की अनुभूति प्रदान करेंगे, आपके लिए शुभ रह सकते हैं। अब हम चर्चा करते हैं उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें नवंबर महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा।
राहु के बीज मंत्र का जाप आपने रोज सूर्यास्त के बाद 108 बार करना है, जो है ओम भ्रां भ्री भ्रौ सह राहवे नमः। गायों को नियमित रूप से हरी घास या चारा चढ़ाएं। अपनी छत पर पानी से भरे तांबे के बर्तन रखें। सूर्यास्त के बाद कुत्तों को भोजन अवश्य करवाएं। जिन जातकों का विवाह नहीं हो पा रहा है उन्हें 10 नवंबर और 24 नवंबर को प्रदोष व्रत करना चाहिए। उस दिन आपको सूर्य उदय से पहले उठकर स्नान करके शिव मंदिर जाना चाहिए और वहां 108 बार नमः शिवाय मंत्र का जाप करना चाहिए। आपको इस दिन शिव चालीसा पढ़नी चाहिए और छोटी कन्याओं को भोजन खिलाना चाहिए। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी और विवाह में आने वाली अड़चनें दूर होंगी। तो ये था धनु लगन के जातकों के लिए नवंबर 2023 कैसा रहेगा। शनि देव आप सभी लोगों पर अपना आशीर्वाद बनाकर रखें। धन्यवाद।